हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल study material में। आज हम पढ़ेंगे शारदाचरण उकील जी को, जो एक आधुनिक चित्रकार हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। इनका जो जन्म है 14 नवंबर 1888 ईस्वी में हुआ विक्रमपुर में, जो बांग्लादेश में पड़ता है। इनकी जो कला शिक्षा रही है वो government school of art Kolkata में रही और अविंद्रनाथ टैगोर जी के निर्देशन में। हम्म, तो ये चित्रकार और अभिनेता दोनों ही थे। वर्ष 1925 ईस्वी में निर्मित फिल्म जो है Prem Sanyas, the light of Asia के किंग शुद्धोधन की भूमिका के लिए ये जाने जाते हैं। किसकी भूमिका के लिए जाने जाते हैं? तो शुद्धोधन की भूमिका के लिए जाने जाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं नई दिल्ली में सर्वप्राचीन आर्ट स्कूल जो शारदा उकील स्कूल आर्ट की स्थापना सन 1926 में इनके द्वारा की गई थी। रूपलेखा पत्रिका का प्रकाशन आरंभ किसने किया था? तो शारदाचरण उकील जी ने ही किया था। ये fine art of art and craft society new Delhi द्वारा प्रकाशित की गई। तो हमें याद रखना है जो रूपलेखा पत्रिका का प्रकाशन शारदाचरण उकील जी के द्वारा किया गया था, इम्पॉर्टेंट पॉइंट है ये। और इसका प्रकाशन कहाँ से हुआ था? तो जो प्रकाशन है fine art and craft society new Delhi द्वारा किया जाता है। अब देखते हैं कि इनके चित्रकार जो जो क्या बनाते थे, पेंटिंग। पेंटिंग में कौन-कौन सी शैली का प्रभाव था? तो इनमें जो प्रभाव था तो वो ठाकुर शैली का, मुगल तथा ईरानी का और शारदाचरण सॉरी शारदाचरण उकील जी ने रेशम पर अनेक चित्र बनाए। तो इन्होंने रेशम पर भी अनेक चित्र बनाए हैं। आगे इनके जो प्रमुख चित्र हैं, तो प्रमुख चित्र है इनका ईद का चांद। अब पता चला मुझे ईद का चांद किसने बनाया था, शारदाचरण उकील जी ने। तो इनकी जो एक फेमस पेंटिंग और है वो है जटायु की मृत्यु, और राधा कृष्ण जी का भी चित्र इनके द्वारा ही बनाया गया था। अर्जुन डीच फॉर्म वार, तो जो अर्जुन की डीच है ये याद रखना है कि अर्जुन की डीच कौन सा चित्र है। तो जो महाभारत में दिखाया जाता है रथ पर बैठे हुए अर्जुन जी और कृष्ण जी उन्हें उपदेश दे रहे हैं, पहले ये कॉपियों में आगे लग के आता था तो याद होगा आपको ये चित्र। तो जो यही चित्र है अर्जुन डीच का, तो अर्जुन डीच का जो चित्र है किसके द्वारा बनाया गया? तो शारदाचरण उकील जी के द्वारा बनाया गया है। इसे आपको याद रखना है, अपनी जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए भी ज़रूरी है। फिर इन्होंने एक फ्राम जो है फ्रॉम वार एक चित्र बनाया है जो इन्होंने पेपर स्केच पर बनाया है 1930 ईस्वी में। और कन्या मटकी लिए, जो मटकी लिए हुए कन्या है, ये भी इनका एक अच्छा बहुत सुंदर चित्र है। और जीवन चक्र, इनके द्वारा बनाया गया एक फेमस चित्र है। तो ये इनकी कुछ फेमस पेंटिंगें हैं और इनकी जो मृत्यु है वो हुई थी 21 जुलाई 1940 ईस्वी में। तो इनका भी हमारे आधुनिक चित्रकला में बहुत योगदान है। तो ये भी एक बहुत प्रमुख चित्रकार है। तो वीडियो सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।